नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। वीडियो को पूरा देखिए, कोई भी आपका फीडबैक है, कोई सजेशन है, तुरंत वीडियो में कमेंट करके जरूर बताइए। अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free TELEGRAM चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। स्टडी फॉर civil services का कोई भी पेड ग्रुप अगर आपको ज्वाइन करना है तो सिर्फ eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine seven five two three eight six four four five five यही नंबर है हमारे सिर्फ, जहां पे कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। इंस्टाग्राम पे हमारा पेज जरूर फॉलो कर लीजिएगा, study for civil dot services है। ट्विटर पे हमको जरूर फॉलो कर लीजिएगा, at the rate study for civils है। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए।
दोस्तों UPPCS prelims 2022 के लिए ये sectional mock test paper number five है, जिसे कि हम बाइलिंगुअल फॉर्मेट में यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। 100 एमसीक्यूज हैं, जिसमें कि हम अपनी GEOGRAPHY की समरी को रिवाइज करेंगे। तो शुरू करते हैं। पहले क्वेश्चन में आपसे अरेंजमेंट करने के लिए कहा जा रहा है, कुछ प्लैनेट्स के नाम दिए हुए हैं, उनको साइज के आधार पर असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। तो जरा नाम देख लीजिएगा, यूरेनस है, नेपच्यून है, अर्थ है और वीनस है। इसमें से अरेंजमेंट कौन सा सही होगा? और फर्स्ट क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो इसमें से हो जाएगा बी वाला। यानी इस हिसाब से अगर करेंगे तो आकार के हिसाब से जुपिटर सबसे बड़ा है, उसके बाद सैटर्न का नंबर आता है, फिर आता है यूरेनस, फिर नेपच्यून, फिर अर्थ, फिर वीनस, उसके बाद मार्स और लास्ट में मरकरी, सबसे छोटे आकार का बुध। इसके बाद सेकंड क्वेश्चन को देखते हैं। यहाँ आपको अरेंज करने के लिए कहा जा रहा है डेंसिटी के बेसिस पे, मतलब असेंडिंग ऑर्डर ही रहेगा, लेकिन जो ग्रहों के नाम यहाँ दिए हुए हैं उनको डेंसिटी के आधार पर अरेंज करना है। तो आप समझ लीजिए कि जो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट होते हैं उनकी डेंसिटी हमेशा ज़्यादा होगी संरचना के आधार पर, और जो जोवियंस होते हैं उनकी डेंसिटी हमेशा कम होगी, भले ही साइज और जो वॉल्यूम है वो ज़्यादा हो। तो इसमें देखकर बताइएगा। और जो सेकंड क्वेश्चन है इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। इस हिसाब से कर लेंगे, मतलब पृथ्वी की जो डेंसिटी है वो सबसे ज़्यादा है, उसके बाद फिर मरकरी की है, फिर वीनस की है, फिर मार्स की है, उसके बाद तब नेपच्यून की है, नेपच्यून के बाद जुपिटर की है, यूरेनस की उसके बाद है, और सबसे लास्ट में आता है सैटर्न, यानी सबसे कम डेंसिटी शनि की है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्ड को देखते हैं। Which of the following planet does not come under the category of terrestrial, और कौन सा नहीं आता है कैटेगरी ऑफ जोवियन प्लैनेट्स की रेंज में, मतलब कौन सा इसमें से टेरेस्ट्रियल नहीं है और कौन सा जोवियन नहीं है, ये आपको बताना है। तो यहाँ जो विकल्प दिए हुए हैं, पेयर दिए हुए हैं, उसमें से ये वाला परफेक्ट है। यूरेनस जो है वो टेरेस्ट्रियल प्लैनेट नहीं है बल्कि जोवियन है, और वीनस जो है वो एक टेरेस्ट्रियल प्लैनेट है ना कि जोवियन, तो इस हिसाब से हमने इसे चुना है। इसके बाद फोर्थ क्वेश्चन को देखते हैं। फोर्थ वाले में आपसे पांच प्लैनेट के नाम देकर कहा जा रहा है कि इसमें से हाईएस्ट जो रिवॉल्यूशन वेलोसिटी है वो किसकी होगी और लोवेस्ट किसकी होगी, ये बताइए। तो यहाँ मरकरी, वीनस, अर्थ, मार्स और नेपच्यून के नाम दिए हुए हैं, और फोर्थ क्वेश्चन का इसीलिए जो राइट आंसर है वो ए हो जाएगा। इस हिसाब से करेंगे, मतलब मरकरी और नेपच्यून असल में बुध का सबसे ज़्यादा होता है, उसके बाद शुक्र का, फिर पृथ्वी का, उसी आधार पे फिर मार्स का होता है, जुपिटर का होता है, सैटर्न का होता है, यूरेनस का होता है, नेपच्यून का होता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। चार ग्रह नीचे दिए हुए हैं। अब ये चार प्लैनेट्स के नाम आप देख रहे हैं। पूछा ये जा रहा है कि रिवॉल्यूशन पीरियड सबसे शॉर्टेस्ट किसका होता है और सबसे लॉन्गेस्ट किसका होता है। रिवॉल्यूशन पीरियड ध्यान से देखिएगा। और फिफ्थ वाला जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, सी हो जाएगा।
नेपच्यून का शॉर्टेस्ट होता है और वीनस का लॉन्गेस्ट होता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स में आपसे पूछा जा रहा है कि जो सन का वॉल्यूम है वो पृथ्वी के वॉल्यूम का कितने टाइम, कितने मिलियन टाइम है, ये आप बताइए। और साथ में जो सन की सरफेस ग्रेविटी है वो पृथ्वी की सरफेस ग्रेविटी के कितने टाइम है, मतलब ये बताइए। तो इसमें गुना आपको देखना है कितने गुना ज़्यादा है, और दोनों का पेयर दिया हुआ है, इसमें आप देख लीजिए। तो सिक्स क्वेश्चन जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मतलब one point three time, one point three million time असल में इतना वॉल्यूम जो है वो सन का ज़्यादा है पृथ्वी से। और तलीय गुरुत्व की अगर बात करें तो वो अट्ठाईस गुना ज़्यादा है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि बुध ग्रह का जो एक दिन होता है वो पृथ्वी के कितने दिनों के बराबर होता है, और बुध ग्रह का जो टेम्परेचर डिफरेंस है वो कितना होता है। तो टेम्परेचर डिफरेंस भी बहुत अच्छा खासा होता है, ये आप जानते हैं, सन के सबसे नियरेस्ट यही है। तो क्वेश्चन नंबर सेवन का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, मतलब 90 होता है, मतलब 90 दिनों के बराबर होता है, और 560 डिग्री सेल्सियस ये टेम्परेचर डिफरेंस होता है अप्रॉक्सीमेटली। क्वेश्चन नंबर एट को देखते हैं। कौन सी गैस शुक्र ग्रह के, शुक्र ग्रह के वातावरण में अधिकतम मात्रा में पाई जाती है, और शुक्र ग्रह यानी जो वीनस है उसका अगर हम रिवॉल्यूशन पीरियड देखें तो कितने दिनों का होता है ये भी आपको बताना है। तो यहाँ गैस का नाम और रिवॉल्यूशन पीरियड आप देख लीजिए। क्वेश्चन नंबर एट का जो राइट आंसर है वो सी हो जाएगा। कार्बन डाइऑक्साइड ये जो शुक्र का वातावरण है वहाँ सबसे ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है और 225 दिनों का इसका जो परिक्रमण काल है वो होता है। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिएगा, which of the following satellite is the smallest satellite in solar system, और on eighteen, eighteen December two thousand fifteen the Curiosity rover has discovered deposit. अब किसके डिपॉजिट इसने खोजे थे मार्स पर, ये भी आपको बताना है। तो अब इसमें आप देखें स्मॉलेस्ट सैटेलाइट कौन सा है और डिपॉजिट जो मार्स पर खोजा गया है वो किस चीज़ का है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। डीमोस ये सबसे स्मॉलेस्ट सैटेलाइट के तौर पे देखा जाता है और सिलिका के डिपॉजिट यहाँ पे मार्स पे खोजे गए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। टेंथ क्वेश्चन में आपसे कहा गया कि निम्नलिखित में से जो इनकरेक्ट ऑप्शन है उसको चुनिएगा। तो गलत इन्फॉर्मेशन देखिए कौन सी है, nearest planet to the earth ये वीनस है, far, farthest planet from the sun ये नेपच्यून है, स्मॉलेस्ट प्लेनेट कौन सा है मरकरी है, और मोस्ट डेंस जो प्लेनेट है यानी सबसे ज़्यादा घनत्व वाला जो प्लेनेट है वो कौन है, जुपिटर है, ऐसा दिया हुआ है। गलत कौन सा है आप बताइए, तो डी वाला गलत है। अभी हमने पीछे देखा है सबसे ज़्यादा डेंसिटी किसकी है, हमारी अर्थ की है, और सबसे कम डेंसिटी सैटर्न की है। और वैसे भी आप गेस कर सकते हैं कि जो जोवियंस है उनकी डेंसिटी कहाँ से ज़्यादा हो जाएगी। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन में आपसे कहा गया कि when had ISRO design the Chandrayaan two और Chandrayaan has been joint launch into an earth parking orbit of, यहाँ किलोमीटर कितना था वो आपको बताना है, through G S L V mark three with indigenous cryogenic engine. अब यहाँ जो क्रायोजेनिक टेक्नोलॉजी इस्तेमाल की गई थी उसको भी याद रखिएगा, वो भी पूछा जा सकता है। तो इसमें पूछा यह गया है कि जो क्रायोजेनिक इंजन वाले G S L V M K three के माध्यम से यहाँ लॉन्चिंग हुई थी संयुक्त रूप से, कितने किलोमीटर अर्थ पार्किंग ऑर्बिट में उसको प्रक्षेपित किया जाता है ये भी बताना है। तो डिजाइन कब किया गया था पहले तो यही देखिए। क्वेश्चन नंबर इलेवन का जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, मतलब 2009 में डिजाइन किया गया था, तब से काम चल रहा था और ये 500 किलोमीटर का जो रेंज है वो यहाँ पर होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। ट्वेल्थ वाले में आपसे पूछा गया है कि भारत की एस्ट्रोसैट नाम की जो वेधशाला है यानी ऑब्जर्वेटरी है उसको भूमध्य रेखीय कक्षा के निकट निचली पृथ्वी में जो लोअर अर्थ है वहाँ पे कितने किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है वो ऊंचाई बताइएगा। और कौन सी ऐसी कंट्री है जो इस प्रकार की अंतरिक्ष वेधशाला यानी ऑब्जर्वेटरी बनाने में सफल नहीं हुआ है यानी स्थापित नहीं कर पाया है।
तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, यानी 650, ठीक है, 650 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थापित किया गया है और फ्रांस अभी तक इस काम में सफल नहीं हुआ है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, थर्टीन। यहाँ ये कहा जा रहा है कि जो वेजिटेशन और इन्वायरमेंटल मॉनिटरिंग है उसको करने के लिए एक नया छोटा सा सैटेलाइट बनाया गया है जो कि है वीनस, और इनको दो देशों ने मिलकर बनाया है, मतलब दो देशों की जो स्पेस एजेंसीज हैं उन्होंने मिलकर बनाया है। कौन से दो देश हैं देखकर बताइए। तो देखिए थर्टीन का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। ये जो वीनस है इसको बनाने में इसराइल की जो अंतरिक्ष एजेंसी है वो इन्वॉल्व है, और इसके अलावा अगर देखें तो फ्रांस की जो अंतरिक्ष एजेंसी है वो भी इसमें भागीदार है, तो दोनों ने मिलकर बनाया। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है, तो इसमें ये कहा जा रहा है कि when the earth is the, माफ कीजिएगा, when the earth is at minimum distance from the sun then this position is called perihelion. The earth attain its position this position on third January, मतलब ये जो पोजीशन है ये अर्थ कब प्राप्त कर लेती है, तीन जनवरी को प्राप्त कर लेती है। और दूसरे वाले स्टेटमेंट में कहा गया कि when the earth is at maximum distance from the sun then this position is known as aphelion, the earth attain this position on twenty two July. अब इसमें से आप देखकर बताएं कि कौन सा होगा। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, यानी बोथ ओनली जो सेकंड वाला स्टेटमेंट है वो इसमें से गलत है, दूसरा वाला स्टेटमेंट गलत है। पृथ्वी जब सूर्य से अधिकतम दूरी पर होती है तो वो स्थिति जो है वो अपसौर कहलाती है, ठीक है, मतलब एफीलियन कहलाती है, और ये जो कंडीशन है ये चार जुलाई को आती है, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, question number fifteen. Select the incorrect option among the following related to the concept of origin of tide. तो टाइड्स के बारे में देख लीजिए। अब यहाँ पे न्यूटन की जो ग्रेविटेशनल फोर्स की थ्योरी है 1687 वाली वो आती है, लाप्लास की काइनेटिक थ्योरी 1755 वाली, विलियम वीवेल का जो प्रोग्रेसिव वेव थ्योरी था ये 1838 का था, और एरी कैनाल थ्योरी जो थी, एरी की कैनाल थ्योरी कही जाती है, तो ये 1842 की थी। अब इसमें आप देख लीजिए कि गलत कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 15 और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा। हैवेल की जो प्रगामी तरंग थ्योरी थी या सिद्धांत था वो यहाँ पर गलत दिया है। असल में हैवेल वाला जो सिद्धांत है वो 1833 का है, न कि 1838 का, डेट गलत दी है। क्वेश्चन नंबर 16 यहाँ पूछा गया है कि ऑन द बेसिस ऑफ, माफ कीजिएगा, on which of the following river had the Nurek dam been built, मतलब किस नदी पर न्यूरेक डैम जो है उसको डिजाइन किया गया है, और Nurek dam has been built in which of the following country, ये भी आपको बताना है, which come under the top three largest country in the world in term of area. यहाँ उस कंट्री की थोड़ी सी विशेषता बता दी गई है ताकि आप आराम से चुन सकें। अब इसमें दो का पेयर है, आप देख लीजिए, नदी का नाम और देश का नाम आपको चुनना है। क्वेश्चन नंबर 16 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, यानी ये बक्स नदी है और ये रूस है, ठीक है। इसके बाद 17 को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि भाखड़ा नांगल डैम जो है वो कौन से प्रदेश की सीमा में बनाया गया है और किस नदी पर बनाया गया है। तो ये तो सिंपल क्वेश्चन है, आप जानते हैं कि भाखड़ा नांगल ये पंजाब और हिमाचल की सीमा पर है और सतलज पर बना हुआ है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 18 को देखिए, सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो कुरु बेगाओ डैम जो है ये ऑस्ट्रेलिया में है, ऑरोविलो जो है ये कैलिफोर्निया में है, हूवर डैम जो है वो जापान में है, और वारागाम्बा ये कहाँ पे है, संयुक्त राज्य अमेरिका में है। तो इसमें सही कौन सा है? बी वाला सही है, ओरोविले डैम का कैलिफोर्निया सही है।
कुरो बेगावा जो है ये जापान में है, हूवर जो है ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है और बरगम्बा कहाँ पे है? ऑस्ट्रेलिया में है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन नाइनटीन में आपसे पूछा गया है कि करेक्ट जो ऑप्शन है वो कौन सा है? तो एंजल वाटरफॉल ये कनाडा में है, पुन्नू कोटू या पुन्नू ओकू इसको कहा जाता है असल में, तो ये वेनेजुला में है। जेम्स ब्रूस नाम का जो वाटरफॉल है वो संयुक्त राज्य अमेरिका में है और ब्राउन जो है वो न्यूजीलैंड में। इसमें से कोई एक ही सही है। और देखिए ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हैं इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ये जो ब्राउन वाटरफॉल न्यूजीलैंड दिया है परफेक्ट है। एंजल की लोकेशन कहाँ पे है? वेनेजुला में है। पुआ ओकू की लोकेशन यूएसए में है। और जेम्स ब्रूस का आपने देख लिया है, ठीक है, जेम्स ब्रूस का यूएसए नहीं होगा यहाँ पे, कनाडा होगा, इसीलिए गलत हो गया है। लास्ट वाला सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में आपसे कहा गया कि पनामा कैनाल की जो लोकेशन है वो कैरिबियन सी और कौन से एक और समुद्र के बीच में है, मतलब कैरिबियन सागर और दूसरा कौन सा सागर है या महासागर है उसका नाम बताइए। और साथ में ये भी पूछा जा रहा है कि स्वेज नहर कौन से समुद्रों के बीच में है, तो एक का नाम दे दिया है भूमध्य सागर यानी मेडिटेरियन सी, और दूसरा वाला समुद्र कौन सा है ये बताइए। तो यहाँ नहरों के, नहरें जो है वो जोड़ने का काम करती हैं, तो समुद्रों को आप बताइए इसमें से। Question number twenty correct answer क्या हो जाएगा? ए वाला हो जाएगा, पैसिफिक ओशियन और रेड सी। रेड सी और मेडिटेरियन सी के बीच में है स्वेज, जबकि कैरिबियन सी और पैसिफिक सी के बीच में कौन सा है? पैसिफिक ओशियन के बीच में कौन सी है? पनामा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन में आपसे कहा गया कि केपी नहर कौन से राज्य और तमिलनाडु के बीच में स्थित है और गोटा कैनाल जो है या गोटा नहर जो है ये स्टॉकहोम और कौन से और एक जगह के बीच में स्थित है, उस जगह का नाम बताइए। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, मतलब आंध्र प्रदेश और गुटेनबर्ग यहाँ पे जो पेयर है वो परफेक्ट होगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो वेनेजुला ये डेन्यूब नदी से संबंधित है, एल्बे नदी का संबंध जर्मनी से है, ओरिनोको का संबंध म्यांमार से है और इरावती का संबंध यूगोस्लाविया से है। इसमें से सही कौन सा है? तो ट्वेंटी टू का राइट आंसर बी हो जाएगा। इसमें एकमात्र जो जर्मनी और एल्ब रिवर का दिया हुआ है ये सही है, बाकी जितने हैं वो गलत है। ओरिनोको का संबंध किससे है? वेनेजुला से है। इरावती का संबंध म्यांमार से है और यूगोस्लाविया से कनेक्ट होती है डेन्यूब। इसके बाद अगले क्वेश्चन को देखते हैं। ट्वेंटी थ्री में आपसे इनकरेक्ट ऑप्शन चुनने के लिए कहा जा रहा है, तो Baghdad, Tigris, New York, Hudson, Paris, Seine और प्रेग या प्राग इसे कहा जाता है, तो डेन्यूब। यहाँ नदियों के नाम और स्थानों के नाम मैच किए हुए हैं, कोई एक गलत है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री का जो राइट आंसर है वो डी हो जाएगा। यहाँ प्राग और डेन्यूब को जो मिला दिया है, ठीक है, मतलब डेन्यूब नदी को अगर देखा जाए तो इसका संबंध किससे है? बुडापेस्ट से। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, question number twenty four, correct option आपको बाहर करना है। तो पुरगा पवन या पुरगा विंड जो है ये रशिया में बहती है। सांता आना जो है ये जो आल्पस माउंटेन रेंज है वहाँ पे फ्लो करती है। हरमट्टन का जो क्षेत्र है वो साउथ कैलिफोर्निया है और फॉन जो है ये कहाँ पर बहती है? वेस्ट अफ्रीका में बहती है, ऐसा कहा गया। अब इसमें आप देखकर बताएं सही क्या है, तो ट्वेंटी फोर का राइट आंसर ए वाला हो जाएगा, यानी पुरगा जो है ये रशिया में है, सही है। बाकी अगर आप देखें तो सांता आना का साउथ कैलिफोर्निया हो जाएगा, हरमट्टन का वेस्ट अफ्रीका हो जाएगा, फॉन का माउंट जो आल्पस माउंटेन रेंज है वो हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी फाइव में कहा गया कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है बताइए। तो मणिपुर कचारी ट्राइब, इसे काचरी या कचारी कहा जाता है, और पुरम ट्राइब जो है ये मेघालय की है, दिमासा जो है मिजोरम की है और पवई जो है वो नागालैंड की है। सही क्या है? तो ट्वेंटी फाइव इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। मिजोरम दिमासा ये सही है, मणिपुर से पुरम बिलोंग करती है और दिमासा आपने देख ही लिया है। पवई जो है वो मेघालय, मेघालय वाला जो क्षेत्र है वहाँ से बिलोंग करती है, जबकि कचारी का संबंध नागालैंड से है।
इसके बाद क्वेश्चन नंबर 26 यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो चिनाब रिवर, इस पर शिवना समुद्र जल विद्युत संयंत्र बना हुआ है, यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर प्लांट बना हुआ है। झेलम रिवर जो है उस पर उरी पावर प्लांट बना हुआ है, मतलब हाइड्रो इलेक्ट्रिक जल विद्युत है ही है। और उसके अलावा कावेरी रिवर पे बना हुआ है सलाल। अब इसमें आप बताएँ कि करेक्ट कौन सा है। तो 26 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। झेलम पर बना हुआ है उरी, वो सही है, बाकी दोनों गलत है, वो देखकर मालूम हो रहा है चेनाब पे सलाल बना है और जो शिवना समुद्र आप देख रहे हैं वो कावेरी पर बना है। क्वेश्चन नंबर 27, यहाँ पर आपसे कहा गया कि Tropic of Cancer passes through how many north north east state. अपने देश से होकर गुजरती है लगभग बीच से, तो कौन कितनी ये नॉर्थ ईस्ट जो स्टेट है वहाँ से गुजरती है। और Tropic of Cancer passes through the city Champhai in which of the following north east state this city located, ये भी आपको बताना है। तो अब इसमें आप देखकर बताएँ तो 27 का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा। इसमें फैक्चुअल डाटा था, दो पूर्वोत्तर के राज्य हैं और ये जो चंपई आप देख रहे हैं या चंफाई, ये मिजोरम से बिलोंग करता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 28, यहाँ पूछा गया है कि कर्क रेखा भारत के आठ शहरों से होकर गुजरती है, तो चार शहर अपने संबंधित राज्य के साथ नीचे दिए हैं, गलत कौन सा है आप देखकर बताइए। अब इसमें पेयर मैच किया कराया हुआ है, जैसे कालिंजर जो है ये मध्य प्रदेश, लोहरदगा या लोहरदगा ये झारखंड, कृष्णानगर पश्चिम बंगाल और उदयपुर त्रिपुरा। देख लीजिए गलत कौन सा है। तो 28 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। इसमें अगर आप देखें तो मध्य प्रदेश का कालिंजर मिला दिया, जबकि कालिंजर कहाँ पे है, राजस्थान में है। शाहजहांपुर मध्य प्रदेश का जो है वो इससे बिलोंग करता, तो ये ऊपर वाला गलत है, बाकी सब सही है। Next question 29, which of the following pipeline has the least length. अब इसमें से किसकी लंबाई सबसे छोटी है, तो हजीरा विजयपुर जगदीशपुर, सलाया मथुरा पानीपत, कांडला भटिंडा या मुंबई पुणे मनमाड़, इसमें से कौन सा होगा। देखिए 29 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब कांडला और भटिंडा वाली जो ये पाइपलाइन है ये सबसे छोटी लंबाई की है। इसके बाद question number thirty, which of the following expressway has the shortest length. तो यमुना एक्सप्रेसवे, मुंबई नासिक एक्सप्रेसवे है, इसके अलावा अहमदाबाद बड़ोदरा है, मुंबई पुणे है, इसमें से कौन सा सबसे छोटी लंबाई का है। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी का राइट आंसर डी हो जाएगा, मतलब इसमें मुंबई पुणे एक्सप्रेसवे जो है वो सबसे कम लंबाई का है, मतलब इसकी लंबाई जो है वो तिरानवे किलोमीटर है, बाकी सब इससे बड़े। Question number thirty one, select the correct option among the following related to international date line. अब यहाँ आप जो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा है उसके बारे में देखिए, there is a difference of twenty four hour between the north and south of the international date line. There is a difference of twenty two hour, मतलब कितना डिफरेंस है एग्जैक्टली वो आपको देखना है। तो ट्वेंटी टू आवर का डिफरेंस है साउथ से नॉर्थ से लेकर साउथ के बीच में, ट्वेंटी फोर आवर का है, ट्वेंटी टू आवर का है, इसमें से कोई एक ही सही हो सकता है और वो है सी वाला। पृथ्वी पर 180 अंश जो यामोत्तर है, ठीक है, उसके साथ लगभग स्थल खंडों को छोड़ते हुए जो पानी वाला हिस्सा है वहां से इसको खींचा गया है। तो ये जो इंटरनेशनल डेट लाइन है इसमें पूर्व और पश्चिम के बीच में एक दिन का अंतर पाया जाता है, तो उसी के हिसाब से हमने देखा सी वाला जो ऑप्शन है वो परफेक्ट है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, यहाँ पर देखिए generally the density of earth is considered. अब यहाँ कितने ग्राम सेंटीमीटर है, कितने ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है असल में, ये आपको बताना है। और किस परत का घनत्व सबसे ज़्यादा होता है, मतलब क्रस्ट मेंटल कोर में से किसका ज़्यादा होता है, देखकर बताइए।
देखिए 32 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मतलब 5.51 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब ये औसत घनत्व और कोर की डेंसिटी सबसे हाई होती है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 33। इसमें आपसे कहा गया कि सामान्यतः प्रत्येक कितने मीटर पर तापमान एक डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है, और यदि कोई व्यक्ति पृथ्वी के अंदर 100 किलोमीटर की गहराई तक जाता है तो वह तापमान कितने डिग्री सेल्सियस की वृद्धि पर अनुभव करेगा। ये आप देखिए, यानी अर्थ की जो डेप्थ है उसके बारे में कहा जा रहा है, मतलब हम लोग ऊपर नहीं जा रहे हैं, अंदर जा रहे हैं, पृथ्वी के अंदर जा रहे हैं। तो अब देखकर बताइए, देखिए 33 का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा। 32 किलोमीटर और 12 डिग्री सेल्सियस इतनी वृद्धि अनुभव होगी और अंत तक जाते जाते तापमान बहुत ज़्यादा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 34 में आपसे कहा गया कि arrange the following element in ascending order on the basis of their percentage in earth crust. तो पृथ्वी की क्रस्ट में उपस्थिति के आधार पर इन्हें असेंडिंग ऑर्डर में अरेंज करना है। यहाँ जो पदार्थ दिए हुए हैं उनका नाम आप जानते हैं। इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा मात्रा में होता है 46.60, सिलिकॉन की मात्रा होती है 27.72, एल्यूमिनियम उसके बाद थर्ड पोजीशन पे आता है, फिर उसके बाद आयरन, कैल्शियम, सोडियम, पोटेशियम इस क्रम में रहता है, फिर मैग्नीशियम होता है। तो उस आधार पर अरेंज अगर करेंगे तो इसका जो सही क्रम है वो ए वाला हो जाएगा। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 35 में आपसे कहा गया कि arrange the following element in descending order on the basis of their percentage in earth crust. Descending order में अरेंज करना है। तो सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, ऑक्सीजन और मैग्नीशियम दे रखा है। अब पीछे आपने सुना ही था तो उसी के आधार पे कर लेंगे। डिसेंडिंग ऑर्डर में सबसे बड़े वाले को पहले रखेंगे तो ऑक्सीजन पहले आ जाएगा और उस आधार पे 35 का करेक्ट आंसर क्या होगा, ए वाला हो जाएगा। ठीक है, ए वाले को चुन लिया। उसके बाद अगले वाले को देखते हैं, question number thirty six, which of the following seismic zone is affected by earthquake of extreme intensity, मतलब ज़्यादा तीव्रता वाला। तो जोन थ्री जो है इस रेंज में आता है, या जो जोन टू है वो इस रेंज में आता है, फोर फाइव भी दिया हुआ है। कौन सा जोन इस एक्सट्रीम इंटेंसिटी में आता है? अब इसमें अगर आप ध्यान से देखें तो 36 का करेक्ट आंसर डी होगा, जोन फाइव इस रेंज में डाला गया है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 37, यहाँ पूछा गया कि the group of some state such as Rajasthan, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Maharashtra come under which of the following seismic zone. हम लोग किस सिस्मिक जोन में आते हैं और हमारे पड़ोसी। अब इसमें 37 को देखिए, 37 का बी हो जाएगा, सिस्मिक जोन थ्री। ठीक है, इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 38, यहाँ पर कहा गया कि कुछ ज्वालामुखी जो कि वर्ष 2017 से सक्रिय रहे हैं उसमें से चार यहाँ नीचे दिए हैं, कौन सा गलत विकल्प है उसका आप चयन कीजिएगा। तो डेबिनॉस जो है ये दक्षिण पेरू में है, कोलिमा जो है ये साउथ मैक्सिको में है, शिवेलक जो है ये कहाँ पे है, रूस में है, ऐसा दिया हुआ है, और विलेरिका ये ची, चिली में बिलोंग करता है, मतलब साउथ अमेरिका। अब इसमें आप देखकर बताएं कि गलत कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 38 का जो बी वाला ऑप्शन है वो गलत है, लोकेशन वाइज यहाँ हमें देखना था। तो ये जो कोलिमा का दिया हुआ है, कोलिमा की लोकेशन कहाँ है, ये वेस्ट मैक्सिको में पड़ेगी और यहाँ पर दिया हुआ है साउदर्न मैक्सिको, तो डायरेक्शन गलत दिया है। क्वेश्चन नंबर 39, इसमें आपको एक तरफ वॉल्केनो दिया है, दूसरी तरफ लोकेशन दी है। तो कोटोपैक्सी इक्वेडोर में है, मोनालोआ जो है वो हवाई में है, मतलब यूएसए लोकेशन है इसकी। नेवाडो साजमा जो है, इसे नेवाडो साजमा कहा जाता है, ये बोलीविया में है, और काजबेक जो है ये कहाँ पे है, मैक्सिको में है, ऐसा दिया है। देखिए 39 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ये जो माउंट काजबेक है इसकी लोकेशन जॉर्जिया में है, ना कि मैक्सिको में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 40, यहाँ पे नाम दिया है और हाईएस्ट पॉइंट दिया है, उसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन आपको बाहर करनी है। तो नॉर्थ सेंट्रल एशिया, इसकी सबसे हाईएस्ट जो चोटी है वो कौन सी है, माउंट एवरेस्ट है। सेंट्रल यूरोप की सबसे ऊंची चोटी है माउंट ब्लैंक। अनाईमुडी जो है ये पश्चिमी भारत की सबसे ऊंची चोटी है, और दक्षिण मध्य एशिया यानी साउथ सेंट्रल का सबसे ऊंचा जो शिखर है वो पी के पोएडा है। अब इसमें आप देखकर बताएं गलत कौन सा है।
तो ए वाला गलत है। साउथ सेंट्रल एशिया की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट, और यहाँ पर क्या दिया है, उत्तर मध्य एशिया दिया है, मतलब नॉर्थ दे दिया है, तो ये गलत हो गया है। इसके बाद 41 को देखते हैं। यहाँ पूछा गया है कि which of the following mountain extend in only one country, मतलब एक देश में सिर्फ वो स्थित है। तो कंचनजंगा है, मकालू है, मनसालू है, और इसके अलावा ये, अ, लो, लेहोत्से इसको कहा जाता है, तो ये वाला है, इसमें से कौन सा होगा? केवल एक देश में उसका विस्तार है, और 41 का जो राइट आंसर है वो इसमें से सी वाला हो जाएगा, मनसालू। ठीक है, मनसालू का जो विस्तार है मात्र नेपाल में है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 42 को देखते हैं, ऑड ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो राका राकापोशी नाम का जो माउंटेन है ये काराकोरम पर्वतमाला से बिलोंग करता है। माशेर ब्रह्म जो है ये काराकोरम से, नामचा बरवा भी काराकोरा से, अ, काराकोरम से, और इसके अलावा जो साल्टेरो कांगड़ी नाम का पर्वत है वो भी काराकोरम रेंज से बिलोंग करता है। ठीक है, अब इसमें से आप ऑड को चुनिएगा, तो कोई एक जो है वो काराकोरम से बिलोंग नहीं करता है, और वो इसमें से कौन सा है, नामचा बरवा है। नामचा बरवा का संबंध किससे है, हिमालय पर्वतमाला से। इसके बाद question number 43, wrong information आपको बाहर करनी है। कामेट पर्वत शिखर जो है ये कुमाऊं रीजन में बिलोंग करता है। नंदा देवी पर्वत शिखर ये दुनिया की 23वीं सबसे ऊंची चोटी है, ऐसा दिया हुआ है। और साथ में ये कहा गया है कि माउंट केटू गॉडविन ऑस्टिन ये भारतीय जो पूरा पेनिसुलर प्लेटू है या उपमहाद्वीपीय क्षेत्र है, इसमें सबसे ऊंची चोटी है। पेनिसुलर प्लेटू यहाँ कहना सही नहीं रहेगा, यहाँ जो सब कॉन्टिनेंट है वो कहना सही रहेगा। और बाल्टिस्तान और झिजियांग के बीच में ये स्थित है, इसकी लोकेशन यहाँ दी हुई है। तो अब इसमें से गलत कौन सा है? क्वेश्चन नंबर 43, 43 में करेक्ट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा, यही गलत दिया है। मतलब कामेत पर्वत शिखर की लोकेशन गढ़वाल रेंज में है और यहाँ पर दिया है कुमायूं, तो ये गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 44 में आपसे पूछा गया कि इनकरेक्ट कौन सा है बताइए। तो पोंगफुई पर्वत शिखर ये मिजोरम में है, कलसुबाई आपका मध्य प्रदेश में है, मुल्लनगिरी जो है ये कर्नाटक में है, और रियो पुरगिल जो है ये हिमाचल में है। अब इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सी है? तो बी वाली है। कलसुबाई की लोकेशन कहाँ पे होगी? ये महाराष्ट्र में हो जाएगी। इसके बाद 45 को देखते हैं, यहाँ आपको अरेंज करना है जो हिल्स दी है उन्हें असेंडिंग ऑर्डर में on the basis of their height. तो मोरनी हिल है, इसके अलावा पारसनाथ है, जम्पुई है और खासी है। इन हिल्स को अरेंज करके देखिएगा। तो देखिए 45 का राइट आंसर ए हो जाएगा, मतलब इसमें असेंडिंग ऑर्डर का तात्पर्य ये होता है कि छोटी वाली जो ऊंचाई है उसको पहले रखेंगे। तो मोरनी हिल्स ये हरियाणा में है चौदह सौ सड़सठ मीटर, पारसनाथ झारखंड 1370, जम्पुई त्रिपुरा में है 930 और खासी मेघालय में है उन्नीस सौ पैंसठ। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 46, यहाँ प्लेटू दिया है और स्थान दिया है। तो एनातोलिया प्लेटू जो है ये तुर्की में है, चियापास जो है वो साउथ मैक्सिको में है, ग्रेट बेसिन का जो प्लेटू है वो ऑस्ट्रेलिया में है, और कोलोराडो जो है ये यूएसए में है। अब इसमें आप देखकर बताएं कि गलत कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 46 का देखकर मालूम हो रहा है इसमें सी वाला गलत है, great basin plateau. Great basin plateau जो है ये कहाँ पे है? ये संयुक्त राज्य अमेरिका में है, ना कि ऑस्ट्रेलिया में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 47, यहाँ पर इरिथ्रिया देश जो है वो सहारा मरुस्थल की सीमा के अंतर्गत आता है, और इरिथ्रिया कैसा देश है, मतलब किस तरह का देश है, और पश्चिमी अफ्रीका के कितने देश सहारा मरुस्थल की सीमा में आते हैं, उनकी संख्या भी बताइए। तो इरिथ्रिया का यहाँ डायरेक्शन कुल मिलाकर आपको बताना है, और इसमें अगर आप देखें तो इसका बी वाला ऑप्शन हो जाएगा। पूर्वी अफ्रीकन ये कंट्री है जो हॉर्न ऑफ अफ्रीका वाला हिस्सा है, ऐसे अफ्रीका की सींग निकली हुई है, उसमें ये बिलोंग करता है, और तीन ऐसे देश हैं जो कि सहारा मरुस्थल के साथ सीमा बनाते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 48 को देखते हैं, साउथ अफ्रीका में कितने देश कालाहारी डेजर्ट की बॉर्डर से लगे हुए हैं या बॉर्डर से टच करते हैं, और इसमें से कौन सा मध्य अफ्रीका का देश है जो कि कालाहारी डेजर्ट की सीमा के अंतर्गत आता है। अब ये दो चीज़ें आपको बतानी है। तो 48 और 48 का राइट आंसर डी हो जाएगा।
मतलब थ्री और अंगोला। साउथ, इसमें अगर आप देखें तो साउथ अफ्रीका में बोत्सवाना, नामीबिया और साउथ अफ्रीका ये तीनों, और मध्य अफ्रीका में अंगोला, इस हिसाब से। इसके बाद question number forty nine, which of the following desert is not a sub tropical type of desert. तो तकला मकान, सोनोरन, मोजावे और इसके अलावा कौन सा है? ऑस्ट्रेलियन डेजर्ट है। तो कौन सा मरुस्थल ऐसा है जो कि उपोष्ण कटिबंधीय प्रकार का नहीं है? अब इसमें आप देखें तो 49 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, यानी तकला मकान जो है वो उपोष्ण कटिबंधीय नहीं है, बल्कि ये जो है ये शीत मरुस्थल है। मरुस्थल ठंडे भी होते हैं, शुष्कता के आधार पर मरुस्थल तय किया जाता है। फार्मोसा का जो स्ट्रेट है या फार्मोसा जलडमरू मध्य, वो काला सागर को मरमारा सी से जोड़ता है। बोस्पोरस जो है ये फारस की खाड़ी को ओमान की खाड़ी से जोड़ता है। सुंडा स्ट्रेट जो है ये जावा सी को ओशियन मतलब इंडियन ओशियन से कनेक्ट करता है। और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मूज जो है वो चाइना सी मतलब साउथ चाइना सी को ईस्ट चाइना सी से कनेक्ट करता है। इसमें से सही कौन सा है? तो 50 का करेक्ट आंसर इसमें सी हो जाएगा। सुंडा जलडमरू मध्य का सही दिया है, बाकी जितने हैं वो गलत है। असल में बोस्फोरस जो है ये काला सागर को मरमारा से जोड़ता है। हॉर्मूज जो है ये पर्सी, गल्फ ऑफ पर्सिया को जो गल्फ ऑफ ओमान है उससे कनेक्ट करता है। और फार्मोसा को आप देख रहे हैं या हार्मूज जो है तो इसे, अ, साउथ चाइना सी से ये जो ईस्ट चाइना सी है उसको कनेक्ट करता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 51, ग्रासलैंड दिया है और रीजन दिया है। तो पुश्ताद जो है ये न्यूजीलैंड में कहा जाता है घास की भूमि को, पंपास अर्जेंटीना, वेल्ड हंगरी और कैंटरबरी साउथ अफ्रीका। तीन गलत है वो देखकर मालूम हो रहा है, कौन सा सही है बताइए। तो बी वाला जो है इसमें सही है, पंपास और अर्जेंटीना, बाकी गलत है। पुश्ताज ये कहाँ कहा जाता है? हंगरी में कहा जाता है। वेल्ड साउथ अफ्रीका और Canterbury New Zealand. Next question number 52, select the incorrect option among the following. North Channel between Ireland and Scotland, Yucatan Strait कहाँ पे है? ये मैक्सिको और क्यूबा के बीच में है। डेविस स्ट्रेट जो है वो ग्रीनलैंड और कनाडा के बीच में है। इसमें से गलत क्या है? तो 52 का राइट आंसर इसमें डी हो जाएगा, कुछ भी गलत नहीं है, जितने हैं वो सब सही हैं, तीनों को याद रखिएगा, नॉन ऑफ दीज को चुनते हैं। क्वेश्चन नंबर 53, 53 में आपसे पूछा गया कि which of the following river cut the Tropic of Cancer twice, कौन सी नदी जो है वो कर्क रेखा को दो बार काटती है, और which of the following river form the border between China and Russia, ये भी आप बताइए। तो क्वेश्चन नंबर 53 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। माही नदी ऐसी है जो कि कर्क रेखा को दो बार ऐसे कट करती है, और अमूर रिवर जो है ये चीन और रूस के बीच में बॉर्डर बनाती है। Question number 54, select the incorrect option among the following. तो कॉन्गो और जायरे रिवर जो है ये, अ, it crosses the equator twice cutting it, जैसे कर्क रेखा को माही दो बार काटती है वैसे कांगो जायरे जो है वो, अ, इक्वेटर को दो बार काटती है, ऐसा दिया है। और अमेजन रिवर जो है ये लेक विक्टोरिया से ओरिजिनेट होती है, जबकि रियो ग्रांडे रिवर जो है ये, अ, बॉर्डर बनाती है यूएसए और मैक्सिको के बीच में। तो इसमें से गलत क्या है? देखिए क्वेश्चन नंबर 54 और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा। मतलब अमेजन रिवर वाला जो दिया है वो गलत है। अमेजन कहाँ से निकलती है? ये नील नदी के बारे में कहा गया है कि जो विक्टोरिया लेक से निकलती है। तो आपके लिए क्वेश्चन है कि अमेजन का ओरिजिन क्या है, अमेजन कहाँ से निकलती है, ठीक है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 55। यहाँ आपसे पूछा गया कि the name, name the longest river in South East Asia, जो साउथ ईस्ट एशिया की सबसे लंबी नदी है उसका नाम बताइए। On which of the following river Victoria Fall and Kariba Dam situated. तो विक्टोरिया फॉल और करीबा डैम किस नदी पर बना हुआ है ये भी साथ में बताना है। अब 55 को ध्यान से देखें और बताएं। तो 55 का राइट आंसर क्या हो जाएगा? सी वाला हो जाएगा। मेकांग रिवर जो है वो सबसे लंबी है और जाम्बेजी जो है ये विक्टोरिया फॉल और जो करीबा डैम है ये इसी पर सिचुएट करता है। इसके बाद question number 56, which of the following river is considered the world business Busiest inland waterway यहाँ ये पूछा गया है कि कौन सी ऐसी रिवर है जो कि दुनिया का सबसे बिजिएस्ट इनलैंड वाटरवे बनाती है। और on which of the following river the world famous Grand Canyon Grand Canyon and Hoover Dam was located मतलब ग्रैंड कैनियन या ग्रैंड कैनियन जो है, ये और उसके अलावा हुवर बाँध, ये किस नदी पर स्थित है ये भी साथ में बताना है। दो चीज़ें पूछी गई हैं, यहाँ नदियों के नाम दिए हैं तो 56 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। ये सेंट लॉरेंस रिवर है जो कि दुनिया का सबसे व्यस्त अंतर्देशीय जलमार्ग बनाती है और ग्रैंड कैनियन और हुवर डैम किस पे है? कोलोराडो पे है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 में करेक्ट ऑप्शन आपको बताना है तो Amazon river is the largest river in the world in term of volume ठीक है? और Dnieper river is the busiest inland waterway in Europe Volga river is the longest river in Europe और मरे डार्लिंग रिवर जो है ये ओरिजिनेट होती है कहाँ से? तो यहाँ दिया हुआ है कि कोयुस्को नाम का जो माउंटेन रेंज है वहाँ से ये निकलती है। अब इसमें आप बताएँ सही क्या है? तो 57 का अगर आप ध्यान से देखिए तो बी वाला जो है वही सही है, डेनिपर का, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। देखिए अमेजन नदी जो है वो वॉल्यूम के हिसाब से दुनिया की सबसे बड़ी और लंबाई के मामले में दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। राइन जो है ये यूरोप के सबसे आंतरिक व्यस्ततम जलमार्ग को बनाती है और वोल्गा जो है ये यूरोप की सबसे लंबी नदी है। मरे डार्लिंग को आपने देखा तो ये कोयोस्को नाम के पर्वत से निकलती है और ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी नदी है। अब यहाँ पर जो दिया हुआ है, देखिए ये जो क्वेश्चन नंबर 57 है इसमें आपको इनकरेक्ट ऑप्शन चुनना था, तो इनकरेक्ट आपका कौन सा है? ये बी वाला है। नीपर नदी जो है ये यूरोप का सबसे अंतर व्यस्त अंतर्देशीय जलमार्ग बनाती है। ये स्टेटमेंट गलत है। सबसे व्यस्त जो अंतर्देशीय जलमार्ग है वो कौन बनाता है? राइन बनाती है। तो बी वाला स्टेटमेंट रॉन्ग है, यहाँ इनकरेक्ट आपको चुनना था, बाकी जितने हैं वो सही है। क्वेश्चन नंबर 58 यहाँ पर आपसे कहा गया कि arrange the following in ascending order. तो रोमशे ट्रेंच जो है वो दिया हुआ है, सुंडा ट्रेंच है और टोंगा ट्रेंच है। इनको आपको आरोही क्रम में अरेंज करना है, मतलब इनके आकार के हिसाब से। तो इसमें अगर आप ध्यानपूर्वक देखिए तो क्वेश्चन नंबर 58 का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। इस आधार पर करेंगे। रोमशे की गहराई कितनी है? सात हज़ार सात सौ अट्ठावन मीटर। साउथ अटलांटिक ओशियन इसका लोकेशन है। सुंडा की लोकेशन इंडियन ओशियन है और 7450 मीटर इसकी गहराई है। टोंगा की गहराई कितनी है? अच्छी खासी है, दस हज़ार आठ सौ बयासी। और इतनी गहराई कहाँ मिलेगी? पैसिफिक ओशियन में मिलेगी। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 59 यहाँ कहा गया कि select the odd option among the following on the basis of their location. तो मैरियाना ट्रेंच है, मिडनाओ ट्रेंच है, इसके अलावा प्यूर्टोरिको ट्रेंच है और आटाकामा ट्रेंच है। इसमें आप देखें विषम कौन सा है अवस्थिति के आधार पर। और 59 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, यानी प्यूर्टोरिको जो ट्रेंच है वो इसमें से ऑड है। प्यूर्टोरिको की लोकेशन कहाँ पे है? अटलांटिक में है, बाकी जितने हैं वो सभी प्रशांत महासागर के गर्त हैं। क्वेश्चन नंबर 60 इसमें आपसे पूछा गया है कि कौन सा महासागरीय गर्म जलधारा उत्तरी प्रशांत महासागर यानी जो नॉर्थ पैसिफिक ओशियन है वहां से होकर फ्लो करती है। तो अब इसमें आप देखें क्वेश्चन नंबर 60 इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, यानी अलास्कन करंट जो है वो इस प्रकार की है। ठीक है, गर्म जलधारा में अलास्का की जो जलधारा है वो उत्तरी प्रशांत महासागर से होकर बहती है। इसके बाद अगले वाले क्वेश्चन को देखते हैं। 61 में कहा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी ऐसी स्ट्रीम है जो कि गर्म जलधाराओं की श्रेणी में नहीं आती है? तो सोमालियन करंट है, माफ कीजिएगा, यहाँ पे करंट है, ये स्ट्रीम नहीं है। तो सोमालियन करंट है, क्यूरोशिवो करंट है या कुरोशिवो इसको कहा जाता है, सुशीमा करंट है और गल्फ स्ट्रीम है। कौन सी वार्म करंट की कैटेगरी में नहीं आती है? तो जो इक्वेटर की ओर से चलेंगी वो वार्म होंगी, जो पोल की ओर से चलेंगी वो कोल्ड होंगी। अब इसमें आप देखें तो ठंडी जलधारा जो है वो सोमालियन करंट है जो कि पश्चिमी हिंद महासागर से होकर बहती है, और बाकी जितनी है वो सब गर्म है, तो सोमाली वाला हो जाएगा ए वाला। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 62 में आपसे नेम ऑफ ओशियनिक करंट दिया हुआ है और nature of the oceanic current दिया हुआ है, मतलब गर्म ठंडी। अब इसमें से आपको ऑड चुनना है। तो एल नीनो जो है ये गर्म जलधारा है, कैनारी जो है वो भी गर्म जलधारा है, नॉर्वेजियन जो है वो भी गर्म है और एल्टिस जो है वो भी गर्म है। अब इसमें से देखें विषम कौन सा है। देखिए 62 का करेक्ट आंसर इसमें से बी हो जाएगा। कैनारी की जो जलधारा है वो कैसी है? ठंडी है, बाकी जितने हैं वो सब गर्म है। Question number 63, which of the following salt has the lowest percentage of salinity in oceanic water among the given salt? अब यहाँ देखें तो sodium chloride, magnesium chloride, magnesium sulphate और कैल्शियम सल्फेट, सबसे कम सांद्रता किसकी होती है? और क्वेश्चन नंबर 63 का जो राइट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा। कैल्शियम सल्फेट सबसे कम मात्रा में पाया जाता है और सोडियम क्लोराइड सबसे मैक्सिमम। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी, 64 में आपसे कहा गया कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, इसमें से चुनिएगा। तो जम्मू और कश्मीर में नगेशिया जनजाति बिलोंग करती है, उत्तराखंड में बकरवाल, कर्नाटक में भील और छत्तीसगढ़ में जौनसारी। अब इसमें से सही कौन सा है? तो देखिए 64 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। मतलब, अ, कर्नाटक से जो भील ट्राइब का यहाँ बिलोंग किया हुआ है वो सही है। बाकी जो है जैसे जम्मू कश्मीर से बकरवाल बिलोंग करते हैं, जौनसारी का संबंध हालांकि जौनसारी उत्तर प्रदेश में भी है लेकिन उत्तराखंड से यहाँ बिलोंग करते हैं, छत्तीसगढ़ से नगेसिया का संबंध है, ऐसे आपने देखा। क्वेश्चन नंबर 65 जो करेक्ट ऑप्शन है वो आपको चुनना है और लोकल विंड्स के बारे में ये क्वेश्चन है। तो पुरगा जो है ये रशिया की विंड है, लेवेंटर जो है ये न्यूजीलैंड में फ्लो करती है, जबकि नॉर्थ, अ, नॉर्वेस्टर जो आप देख रहे हैं ये स्पेन की है और सांता आना की लोकेशन कहाँ है? नॉर्थ ईस्ट कैलिफोर्निया। यहाँ डायरेक्शन भी देखिएगा लोकेशन के आधार पे। तो 65 को इसमें अगर ध्यान से देखिए तो इसका करेक्ट आंसर ए होगा। सही एकमात्र वही पुरगा वाला है, बाकी जितने हैं वो गलत है। पुरगा जो है वो एक ठंडी हवा है और ये रूस में बहती है, लेवेंटर भी ठंडी है और ये स्पेन में बहती है, नॉर्वेस्टर गर्म होती है न्यूजीलैंड की है, सांता आना भी गर्म होती है, ये साउथ कैलिफोर्निया की है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 66, पेंसिला पास जो है ये कश्मीर वैली को करगिल से कनेक्ट करता है, पांगसाऊ पास जो है ये सिक्किम को म्यांमार से कनेक्ट करता है, जोजिला श्रीनगर को करगिल और लेह से कनेक्ट करता है और बनिहाल जो है ये बनिहाल को काजीगुंड से जोड़ता है। तो गलत क्या है? गलत देखिए इसमें बी वाला है, ठीक है, बी वाले ऑप्शन को देखिए, पांगसाऊ, पांगसाऊ को अगर हम ध्यान से देखें तो ये अरुणाचल को म्यांमार से कनेक्ट करने का काम करता है, न कि सिक्किम को म्यांमार से जोड़ता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, 67 में आपसे यहाँ कहा गया कि सही विकल्प का चयन कीजिएगा। तो बड़ा लाचा दर्रा जो है ये अरुणाचल को तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है, बोमडिला जो है ये कुल्लू स्पीत और, अ, स्पीति घाटी और लाहौल को जोड़ता है, लाहौल स्पीति आपने सुना है। और नीति दर्रा क्या करता है, तो ये उत्तराखंड को तिब्बत से कनेक्ट करने का काम करता है, जबकि रोहतांग जो है ये मनाली को लेह से जोड़ता है। अब बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 67 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब नीति पास वाला सही है, उत्तराखंड को ये तिब्बत से कनेक्ट करता है, बाकी बोमडिला जो है ये अरुणाचल को तिब्बत की राजधानी ल्हासा से जोड़ता है और रोहतांग जो है ये कुल्लू स्पीति और लाहौल को कनेक्ट करने का काम करता है और बड़ा लाचा को अगर देखें तो ये मनाली को लेह से कनेक्ट करता है। इसके बाद question number 68, arrange the following cities, माफ कीजिएगा, arrange the following states in ascending order on the basis of their length Of their coastal line, मतलब उनकी जो कोस्टल लाइन की लेंथ है उसके आधार पे। तो केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु और वेस्ट बंगाल असेंडिंग ऑर्डर में आपको कोस्टल लेंथ के बेसिस पे अरेंज करना है, करके देखिए। और क्वेश्चन नंबर 68 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मतलब अरेंजमेंट भी हो जाएगा। तमिलनाडु का कितना होगा? 906.9 किलोमीटर, केरल का करीब 570 और कर्नाटक का 280, पश्चिम बंगाल का कितना? 157.5, यानी इतने किलोमीटर में। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 69, यहाँ कहा गया कि Tropic of Capricorn passes through how many South American countries, पहले तो ये बताइए। और the Tropic of Capricorn does not passes through which of the following South American country, उस कंट्री का नाम बताइए जहां से वो पास नहीं करता है। तो क्वेश्चन नंबर 69 इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें डी हो जाएगा, फोर एंड क्यूबा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 70, इसमें कहा गया कि the Tropic of Capricorn does not passes through which of the following African country, वो कंट्री का नाम बताना है। और the Tropic of Capricorn passes through how many African country, अब इसमें आप देखकर बताइए। देखिए 70 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। नाइजीरिया से होकर ये नहीं बहती है, माफ कीजिएगा, नाइजीरिया से होकर ये नहीं गुजरती है ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी मकर रेखा, और पांच ऐसे देश हैं जहां से होकर ये गुजरती है अफ्रीका महाद्वीप में। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 71, यहाँ पर करेक्ट ऑप्शन आपको इसमें से चुनना है। पहले तो स्टेटमेंट देखते हैं। कहा जा रहा है कि it is rich in oxide of iron and aluminium, it is the soil of tropical region which is form by leaching process. ये लीचिंग के प्रोसेस यानी जो निक्षालन होता है उसके प्रोसेस से बनती है। तो आप बताइए कि इसमें से सही कौन सा है, मतलब ये किस प्रकार की मिट्टी है। तो 71 और इसका जो राइट आंसर है वो इसमें सी हो जाएगा, मतलब ये ऑक्सीसोल होती है, इस प्रकार की जो मृदा होती है इसको ऑक्सीसोल कहा जाता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 72, इसमें कहा गया कि which of the following soil does not come under the category of undeveloped soil, अविकसित मिट्टी की श्रेणी में कौन सी नहीं आती है। तो क्वेश्चन नंबर 72 का राइट आंसर होगा ए वाला, यानी एरिडोसॉल जो है ये असल में अविकसित मृदा नहीं होती है, बाकी जितने हैं इसमें आप, आप नाम देख रहे हैं वो सब अविकसित मृदा की श्रेणी में आते हैं। क्वेश्चन नंबर 73 को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको इसमें से बाहर करना है। तो 2014 ये अंतर्राष्ट्रीय दलहन वर्ष था और 2015 जो था ये ईयर ऑफ सॉइल था इंटरनेशनल लेवल पे, और फैमिली फार्मिंग वाला जो ईयर था वो कौन सा था, 2016 का था। सही कौन सा है आप बताएं, तो इसमें बी वाला सही है, एकमात्र इंटरनेशनल ईयर ऑफ सॉइल 2015 यही सही है। बाकी अगर आप देखें तो 2014 जो था ये पारिवारिक कृषि वर्ष था और दलहन वर्ष था 2016। इसके बाद 74 को देखते हैं। 74 में आपसे कहा गया कि select the correct option among the following. तो ईस्ट अफ्रीका, यहाँ पे लानोस कहा जाता है घास के मैदानों को, ब्राजील में कहा जाता है सवाना, वेनेजुला में कहा जाता है कैंपोस और नॉर्थ अमेरिका में कहा जाता है प्रेरीज। अब इसमें आप बताएं कि सही कौन सा है। तो देखिए इसमें डी वाला सही है एकमात्र, नॉर्थ अमेरिका में प्रेरी। बाकी जो ईस्ट अफ्रीका है वहाँ सवाना कहते हैं, ब्राजील में कहते हैं कैंपोस और वेनेजुला में कहते हैं लानोस। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 75 में आपसे कहा गया कि जो ओटावा डिक्लेरेशन था उसके द्वारा आर्कटिक परिषद के कितने सदस्यों को नॉमिनेट किया गया था, ठीक है, मतलब आर्कटिक काउंसिल में कितने मेंबर को नॉमिनेट किया गया था और किस देश को ओटावा डिक्लेरेशन में शामिल नहीं किया गया था, उस देश का नाम भी आपको बताना है। तो 75 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला, मतलब ये 8 देश थे जिन्हें कि इसमें शामिल किया गया था और आयरलैंड इसमें शामिल नहीं था। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 76 को देखते हैं। The Tropic of Cancer passes through how many countries, ये देखिए, और Tropic of Cancer does not passes through which of the following Asian country. अब यहाँ एशिया के कौन से देश से होकर कर्क रेखा नहीं गुजरती है ये भी आपको बताना है। तो इसमें आप देखें और 76 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से सी वाला हो जाएगा। कर्क रेखा असल में 16 देशों से होकर गुजरती है और वियतनाम से होकर नहीं गुजरती है एशिया के संदर्भ में। इसके बाद 77 को देखते हैं। इसमें कहा गया कि the prime meridian passes through how many countries, ये देखिए, और the prime meridian does not passes through which of the African country. तो अब इसमें ध्यान से देखिएगा कितने देशों से होकर ये गुजरता है, संख्या दी हुई है, और कौन सी अफ्रीकन कंट्री से होकर नहीं गुजरती है प्रधान मध्याह्न रेखा, उसको देखिएगा। तो देखिए 77 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा। ये आठ देश है जहाँ से होकर ये गुजरता है और ट्यूनीशिया से होकर नहीं गुजरता है, जो कि एक अफ्रीकी देश है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 78, यहाँ कहा गया कि the prime meridian does not pass through which of the following European country, ठीक है, पहले तो ये बताना है। और the prime meridian passes through how many European country, ये भी आपको बताना है, मतलब संख्या और नाम यहाँ देखना है। तो देखिए 78 का राइट आंसर क्या होना चाहिए, डी होना चाहिए। असल में प्राइम मेरिडियन जो है वो आठ देशों से होकर गुजरती है, डी वाले को पहले चुन लेते हैं। Europe, United Kingdom, France, Spain, और अफ्रीका में अगर आप देखें तो Algeria, Mali, Burkina Faso, Ghana, Togo, इस प्रकार से नाम आते हैं। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 79। इसमें कहा गया कि which of the following line passes through the country Sao Tome या साओ टोम और प्रिंसिप, ये दो क्या क्या चीज़ है, ये देशों के नाम है। तो Sao Tome and Principe, the equator passes through how many countries. तो दोनों चीज़ें यहाँ देख लीजिए, मतलब कौन सी रेखा इन दोनों शहरों से होकर गुजरती है, माफ़ कीजिएगा दोनों देशों से होकर गुजरती है, पहले तो ये देखना है, और साथ में इक्वेटर जो है वो कितने देशों से होकर गुजरता है ये बताना है। तो मिक्स क्वेश्चन है। अब इसमें आप देखें तो 79 का करेक्ट आंसर क्या होगा, डी वाला हो जाएगा। इक्वेटर जो है वो इन दोनों कंट्रीज से होकर गुजरता है और इक्वेटर कितनी देशों से होकर गुजरता है वो आपको इसमें बताना था, तो तेरह देशों से होकर गुजरता है। इसके बाद question number eighty, the equator passes through how many African countries, ये आप बताइए, और equator passes through how many Asian countries, ये भी बताइए। तो यहाँ संख्या ही सिर्फ देखनी है, फैक्चुअल डाटा है, और इसका हो जाएगा बी वाला, ठीक है। सात और तीन, मतलब भूमध्य रेखा तेरह देशों से होकर गुजरती है, तो दक्षिण अमेरिका में इक्वेडोर, कोलंबिया, ब्राजील है, अफ्रीका में Gabon, Congo, Congo Republic, Uganda, Kenya, Sao Tome मतलब साओ टोमे, और इसके अलावा प्रिंसिपे, सोमालिया, इस प्रकार से। एशिया में अगर हम देखें तो मालदीव, इंडोनेशिया, किरीबाती, इस प्रकार से। इसके बाद आगे चलते हैं question number 81, select the incorrect option among the following. तो एलुवियल सॉइल में एविडेंस होता है किस चीज़ का, पोटाश और लाइम का। ब्लैक सॉइल में भरपूर मात्रा में पाया जाता है पोटाश, लाइम, मैग्नीशियम और एल्यूमिनियम, जबकि रेड सॉइल में लैक ऑफ आयरन होता है, यानी आयरन की कमी होती है। तो इसमें से आप बताएँ कि गलत क्या है। 81 का साफ दिखाई दे रहा है, जो रेड सॉइल होती है उसमें आयरन प्रचुर मात्रा में होता है, यहाँ तो कम कर दिया, यही गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 82 को देखते हैं, करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो नाइट्रोजन ऑक्साइड जो होती है वो किस लिए इस्तेमाल होती है, तो इट, यहाँ पे माफ कीजिएगा इस्तेमाल नहीं पूछ रहा है, यहाँ ये पूछ रहा है कि वो रिलीज कहाँ से होती है, मतलब उसका उत्पत्ति, उसकी उत्पत्ति कहाँ से होती है। तो आप देखें कि it release from the fields and the when the fuel is burn, मतलब जब ईंधन को जलाया जाता है तो ये निकलती है और जो खेत होते हैं वहाँ से इसका उत्सर्जन होता है, ठीक है। इसके बाद हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो है ये गंधक युक्त जो ईंधन होते हैं उनका दहन करने से, मतलब जो सल्फर वाले फ्यूल होते हैं, सल्फर बेस, उनके दहन से उत्पन्न होती है। जबकि परफ्लोरोकार्बन जो है ये औद्योगिक प्रक्रमों के द्वारा उत्पन्न होने वाले जो अपशिष्ट पदार्थ हैं उनसे निकलती है। और सल्फर हेक्साफ्लोराइड जो होती है ये एल्यूमिनियम युक्त जो इलेक्ट्रॉनिक्स के पार्ट होते हैं वहाँ से रिलीज होती है। अब इसमें आप देखकर बताएं कि सही कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 82 का राइट आंसर क्या होगा? ए वाला हो जाएगा। मतलब इसमें जो नाइट्रोजन ऑक्साइड वाला है वो सही है, बाकी हाइड्रोफ्लोरोकार्बन जो है ये जितने भी इंडस्ट्रियल प्रोसेस होते हैं वेस्ट मटेरियल इंडस्ट्रीज के द्वारा निकलता है वहाँ से जनरेट होती है। पर फ्लोरोकार्बन जो है ये एल्यूमिनियम कंटेनिंग जो इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल है वहाँ से निकलती है। और सल्फर हेक्साफ्लोराइड जो है ये combustion of sulphur containing fuel जो है मतलब उनके दहन से निकलती है। ठीक है, इसके बाद आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 83। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन, मतलब कहा गया है select the correct option among the following related to the cyclone that have been recorded in year 2020, 2021 नहीं 2020। अब यहाँ आप देखें अम्फान चक्रवात जो है ये अरब सागर में आया था, निसर्ग आया था बे ऑफ बंगाल में, जबकि क्रिस्टो क्रिस्टोबल नाम का जो साइक्लोन या चक्रवात है ये प्रशांत महासागर में आया था, और टाइफून गोनी आया था फिलीपींस में। अब इसमें आप देखकर बताएं तो 83 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। यहाँ करेक्ट हमें चुनना था तो डी वाले को चुना। ठीक है, 2020 में अम्फान आता है बंगाल की खाड़ी में, यहाँ अरेबियन सी दे रखा है। निसर्ग आता है अरेबियन सी में, जो 2020 का साल था उसमें अरब सागर में अच्छे खासे चक्रवात आए थे। और क्रिस्टोबल की लोकेशन अटलांटिक है, टाइफून गोनी को आपने देख लिया Philippines. Next question, question number 84, which of the following has highest salinity या एवरेज सेलिनिटी। मतलब इसमें ये पूछा जा रहा है कि किसकी लवणता और औसत लवणता सबसे ज़्यादा है। तो प्रशांत महासागर की औसत लवणता सबसे ज़्यादा है, अटलांटिक की ज़्यादा है, हिंद महासागर की ज़्यादा है या बंगाल की खाड़ी की ज़्यादा है, बताइए। तो 84 को अगर आप ध्यान से देखें तो अटलांटिक की सबसे ज़्यादा है लवणता। अब ये जो सेलिनिटी है ये कुछ कारकों पर निर्भर करती है, उसको ध्यान में रख के ही आपको उत्तर चुनना है। Question number 85, select the correct option among the following in context with surface area. तो यहाँ आप देखें the largest lake of South America Lake Titicaca, the largest lake of Africa Lake Ladoga, Ladoga इसको कहा जाता है, और the largest lake of Asia Lake Baikal, और largest lake of South America Lake Superior. अब इसमें आप देखें कि करेक्ट कौन सा है, तो क्वेश्चन नंबर 85 सी वाला ऑप्शन इसमें से करेक्ट होगा। बाकी जितने हैं लार्जेस्ट लेक ये लेक बैकाल एशिया की हो जाएगी। यूरोप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? लाडोगा है। उत्तरी अमेरिका की सुपीरियर है। अफ्रीका की अगर देखें तो विक्टोरिया है, और साउथ अमेरिका की है टिटिकाका। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, यानी 86। क्वेश्चन नंबर 86 में आपसे कहा गया कि कोराट प्लेटू या खोरात प्लेटू जो है ये थाईलैंड में स्थित है, सही कौन सा है वो आपको बताना है। लॉरेंशियन प्लेटू जो है वो यूएसए में है। तासिली का पठार जो है वो कनाडा वाले एरिया में है, जबकि ओजार्क प्लेटू कहाँ पे है? अल्जीरिया में है। इसमें से सही कौन सा है? देखिए क्वेश्चन नंबर 86 का करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, यानी खोराट प्लेटू जो है वो थाईलैंड में दे रखा है, वही सही है। बाकी लॉरेंशियन प्लेटू कहाँ पे? कनाडा में है। तासिली प्लेटू जो है अल्जीरिया में है, और ओजार्क जो है ये यूएसए में है। क्वेश्चन नंबर 87 को देखते हैं, which of the following element is found in the maximum amount in earth crust, which of the following element is found in the minimum amount in earth crust. अब इसमें दोनों चीज़ें आपको देखनी है, तो ऑक्सीजन और पोटेशियम दिया है, सिलिकॉन और पोटेशियम दिया है, सिलिकॉन और मैग्नीशियम दिया है, ऑक्सीजन और मैग्नीशियम दिया है। इसमें से कौन सा होगा? देखिए क्वेश्चन नंबर 87 का डी वाला ऑप्शन हो जाएगा, ऑक्सीजन ये मैक्सिमम अमाउंट में पाई जाती है और मिनिमम अमाउंट में पाया जाता है मैग्नीशियम। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं 88, which of the following two elements are found in same percentage of amount in the earth. बराबर मात्रा में दोनों दो ऐसे एलिमेंट आपको चुनने हैं जो कि अर्थ में पाए जाते हैं। कौन कौन से ऐसे हैं जिनकी अमाउंट बराबर होती है? तो क्वेश्चन नंबर 88 यहाँ देख लीजिए, सी वाला ऑप्शन सही होगा, कैल्शियम और एल्यूमिनियम ये बराबर मात्रा में लगभग पाए जाते हैं। मतलब कैल्शियम का भी 1.1 होता है, एल्यूमिनियम का भी 1.1 होता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं, 89 प्लैनेट्स दिया हुआ है और उनके जो सैटेलाइट हैं वो दे रखे हैं। तो शनि के पास बयासी उपग्रह हैं, नेपच्यून के पास 14 है, यूरेनस के पास 29 यानी 29 है, जुपिटर के पास 79 यानी उन्यासी है। अब इसमें से गलत कौन सा है? तो इसे अगर आप ध्यान से देखें तो नेपच्यून वाला जो यहाँ आंकड़ा दिया है वही गलत है। इसमें आप देखिए नेपच्यून का गलत है या यूरेनस का गलत है, ध्यान से देखिएगा। तो नेपच्यून के पास है चौदह और अरुण के पास यानी जो यूरेनस है उसके पास कितने हैं, सत्ताईस है। यहाँ पे कितना दिया है, ट्वेंटी नाइन, यही गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 90 को देखते हैं। यहाँ कहा गया कि about how much percentage of the moon can be seen from earth, मतलब चंद्रमा का कितना भाग हम पृथ्वी से देख पाते हैं, और in which year the astronomical phenomena of super moon, blue moon and blood moon has been observe simultaneously in Asia. ये एक चीज़ आपको बतानी है, मतलब डेट जो सन है वो बताना है। तो क्वेश्चन नंबर 90 का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, मतलब 57% हिस्सा ही हम अपने चंदा मामा का देख पाते हैं और 2018 में ये साइमल्टेनियसली ऑब्जर्व किए गए थे। क्वेश्चन नंबर 91 को देखते हैं। 91 में आपसे कहा गया कि करेक्ट ऑप्शन को बाहर करिएगा, तो गोल्ड कोस्ट लाइन ये कहाँ पे है, घाना में है, और स्लेव कोस्ट लाइन ये आइवरी कोस्ट, यहाँ लोकेशन दिया हुआ है। ग्रेन कोस्ट लाइन जो है ये टोंगो और आइवरी कोस्ट लाइन लाइबेरिया। अब इसमें आप देख लीजिए कौन सा होगा जो कि है सही, मतलब सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो 91 का ए वाला जो गोल्ड कोस्ट लाइन है घाना, ये सही दिया है। बाकी अगर देखें तो स्लेव कोस्ट वाला जो है ये टोंगो से बिलोंग करेगा, और बाकी जो खाद्यान्न वाला है मतलब ग्रेन कोस्ट लाइन है उसको अगर देखें तो ग्रेन कोस्ट लाइन जो है ये सिएरा लियोन जो वाला जो एरिया है वहाँ से बिलोंग करेगी, मतलब उसके अलावा लाइबेरिया से भी बिलोंग करेगी। आइवरी कोस्ट का संबंध आइवरी कोस्ट से होगा, ऐसे देखा जाता है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ए वाला हो जाएगा। इसके बाद 92 को देखते हैं, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो बाल्टिक सी जो है ये अटलांटिक ओशियन में बिलोंग करता है, मतलब वहाँ पे स्थित है। ब्लैक सी की जो लोकेशन है वो यूरोप और एशिया के बीच में है, और सी ऑफ मरमारा या मरमारा सी जो है इसकी location south west of the Black Sea है, मतलब ब्लैक सी के साउथ वेस्ट में ये स्थित है। इसमें से गलत कौन सा है? 92 का इसमें से डी चुनना पड़ेगा क्योंकि कुछ गलत नहीं है, नॉन ऑफ दीज, ये तीनों सही है, तो तीनों को याद रखिएगा। इसके बाद चलते हैं 93 की ओर। अफगानिस्तान प्रोड्यूस मोर देन कितने percent of the world opium, मतलब अफगानिस्तान जो है वो अफीम के उत्पादन के लिए फेमस है, आप जानते ही हैं। अभी फिलहाल उस पर जो बाहरी आतंकवादी संगठन है वो सब कब्जा कर लिए हैं, तो वहाँ की स्थिति डामाडोल हो गई है। अफीम का जो पूरा व्यवसाय है वो उनके कब्जे में है। कौन लोग हैं ये बताने की आवश्यकता नहीं है। और उसके बाद देखिए टू द ईस्ट ऑफ, अब यहाँ पे जो दिशा है वो आपको बतानी है कि उसके पूर्व में सुनहरा त्रिभुज अवस्थित है जो कि अफीम की खेती यानी ओपियम के कल्टीवेशन के लिए फेमस है। तो गोल्डन ट्रायंगल जो होता है ये नशीले पदार्थों के लिए यहाँ जाना जाता है। अब इसमें आप देखें 93, 93 का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, सी वाला हो जाएगा। 90 मतलब 90% से भी ज़्यादा जो ओपियम है वो यहीं से प्रोड्यूस होता है। और सालवीन रिवर जो है इसके पूर्व में ये जो गोल्डन ट्रायंगल है अफीम की खेती के लिए फेमस है, ये पाया जाता है। इसके बाद अगले वाले को देखते हैं क्वेश्चन नंबर 94, वांगहो का जो प्लेन है वो चाइना में स्थित है, और सिंधु गंगा ब्रह्मपुत्र का जो प्लेन है वो इंडिया पाकिस्तान और चाइना में है। मेकांग प्लेन ये इंडिया चाइना में है और इरावदी प्लेन ये म्यांमार में है। इसमें से गलत कौन सा है? तो 94 का करेक्ट आंसर डी हो, माफ़ कीजिएगा 94 का करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, इंडस गंगा ब्रह्मपुत्र प्लेन, यहाँ जो उसका दे रखा है, ये भारत, पाकिस्तान और बांग्लादेश में है, ना कि चाइना। इसके बाद अगले क्वेश्चन को देखिए 95 करेक्ट ऑप्शन आपको बाहर करना है। तो आइनू नाम की जो ट्राइब है या एनू नाम की जो ट्राइब है, ये जापान में पाई जाती है। आरापेश जनजाति जो है ये जाम्बिया की है और गुमूज नाम की जो ट्राइब है ये पापुआ न्यू गिनी की है, जबकि बेम्बा को अगर देखा जाए तो ये इथोपिया से बिलोंग करती है। इसमें से करेक्ट कौन सा है? 95 और इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा। एनू ट्राइब जो है वो जापान से बिलोंग करती है, बाकी आरापेश का संबंध पापुआ न्यू गिनी से है, इथोपिया से गुमूज का रिलेशन है और बेम्बा का संबंध किससे है? जाम्बिया से है। क्वेश्चन नंबर 96 को देखते हैं। Which of the following river does not flow through the North European plain ये आपको बताना है नदी का नाम। और which of the following river does not flow through the plain of United State of America इसमें से आप देखकर बताएँ तो क्वेश्चन नंबर 96 का करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। मतलब नॉन ऑफ़ दीज यहाँ ये पूछा जा रहा है कि कौन सी नदी जो है वो उत्तरी यूरोपीय मैदानों से होकर नहीं बहती है और कौन सी संयुक्त राज्य अमेरिका के मैदानों से होकर नहीं बहती है। तो इसमें कोई विकल्प ऐसा नहीं था जिसे कि हम चुन सकें। असल में नॉर्थ अमेरिकन जो प्लेन है, माफ़ कीजिएगा, नॉर्थ यूरोपियन जो प्लेन है वहाँ पे राइन नदी, सीन नदी, एल्बे, म्यूज इस प्रकार की जो रिवर्स है वो दिखाई देती हैं। और संयुक्त राज्य अमेरिका के जो प्लेन है वहाँ पे ओहियो, मिसिसिपी और मिसौरी ये नदियाँ दिखाई देती हैं। तो इसमें डी वाले को चुनना पड़ रहा है। इसके बाद 97 को देखते हैं। Arrange the following pulse crops in ascending order on the basis of percentage of protein, मतलब किसमें प्रोटीन का परसेंटेज ज़्यादा होता है किसमें कम होता है, इसके आधार पे आरोही क्रम यानी सबसे कम परसेंटेज वाले को पहले और सबसे ज़्यादा वाले को बाद में रखने वाला इसमें क्रम चुनना है। तो अरहर की दाल है, उड़द की दाल है, मूंग है और इसके अलावा मटर है यानी पीस है। अब इसमें आप देखकर बताएँ तो 97 का करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, मतलब इसमें सी वाले के हिसाब से चुन लेते हैं। देखिए सबसे इसमें जो ज़्यादा परसेंटेज प्रोटीन का है वो किसमें पाया जाता है? मूंग में पाया जाता है। बाकी अगर आप देखें तो अरहर में 20 से लेकर 21 परसेंट होता है, उड़द में 24 परसेंट होता है और जो पीस होती है यानी मटर होती है उसमें करीब साढ़े बाईस परसेंट प्रोटीन पाया जाता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 98 को देखते हैं। शिफ्टिंग कल्टीवेशन दिया है और रीजन दिया है। तो चेन्ना कृषि जो है ये वियतनाम की है और कैंगिंग कृषि जो है ये फिलीपींस की है, कोनुको जो है ये श्रीलंका की है और रे जो है ये ब्राज़ील की है। इसमें आप देखकर बताइए कि करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। तो क्वेश्चन नंबर 98 का जो राइट आंसर है वो इसमें बी हो जाएगा, यानी कैंगिंग जो है या कैंगिंग कैंगिन इन्हें कहा जाता है, ये फिलीपींस में बिलोंग करती है, मतलब वहाँ की शिफ्टिंग कल्टीवेशन है। बाकी जो है जैसे चेन्ना आप देख रहे हैं तो चेन्ना जो है वो श्रीलंका से है, ठीक। इसके अलावा कोनुको का संबंध ब्राजील से है, रे जो है ये वियतनाम और लाओस दोनों में प्रचलित है। इसके बाद 99 नंबर के क्वेश्चन की ओर चलिए, इसमें करेक्ट ऑप्शन आपको चुनना है। तो बॉन सम्मेलन यहाँ आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया है, यहाँ पर मैड्रिड कन्वेंशन जो स्पेन वाला है कॉप 23 से जोड़ दिया है और उसके बाद जो कॉटोवाइस कन्वेंशन है ये पोलैंड में हुआ था तो इसको कॉप कॉप 24 से जोड़ दिया है। बॉन कन्वेंशन जो था जर्मनी का, इसको कॉप 25 से जोड़ दिया है। यहाँ थोड़ा सा जो विकल्प है उनमें डिफरेंस है, फिलहाल सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो क्वेश्चन नंबर 99 का जो राइट आंसर है वो इसमें ए हो जाएगा, यानी बॉन कन्वेंशन जो है वही एकमात्र सही है, 2017 में ही होता है, बाकी जितने हैं वो सब गलत हैं, ठीक है। तो बाकी से काम ही नहीं है, ऊपर वाला मैच कर रहा है तो वो दोनों में सही है, ठीक। इसमें अगर आप देखें यहाँ अंग्रेजी वाले में सीक्वेंस अलग है, इसका थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जा रहा है। बॉन सम्मेलन जो है ये जर्मनी में हुआ था, कॉप ट्वेंटी थ्री के नाम से इसको जाना गया था। 2017 इसकी डेट थी और उसका जो सही विकल्प है यहाँ अंग्रेजी वाले में सी वाला सही आंसर है, लेकिन उसमें 23 नहीं दिया है। तो ये क्वेश्चन जो है ये पूरी तरह से स्ट्रक्चर इसका डिफरेंस है, मतलब स्ट्रक्चर में डिफेक्ट है इसके असल में। बॉन सम्मेलन यहाँ सही इन्फॉर्मेशन सुन लीजिए। बॉन सम्मेलन जो है ये जर्मनी में हुआ था, कॉप 23 इसे कहा गया और 2017 में ही हुआ था। काटोवाइस जो कन्वेंशन है ये पोलैंड में हुआ था, कॉप 24 2018। मैड्रिड कन्वेंशन ये स्पेन में हुआ था, कॉप 25 इसको कहा गया था, 2019 में हुआ था। ये याद रखिएगा, इसमें कोई भी आंसर चुनने लायक नहीं है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 100 को देखते हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो जो वर्ल्ड हैप्पीनेस रिपोर्ट है टू थाउजेंड ट्वेंटी वन वाली, उसके आधार पे यहाँ चयन करना है। भारत का एक सौ अड़तीसवां स्थान सही विकल्प का चयन करना है, ध्यान दीजिएगा। और फिनलैंड का पहला स्थान था, डेनमार्क सेकंड था, आइसलैंड थर्ड था। तो जो आ, आ, मतलब आर्कटिक सर्किल वाली कंट्रीज होती हैं उन्हें अगर हम देखें, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज भी उसमें आती हैं और बाकी जो देश हैं तो उन उनमें इनका जो आंकड़ा है वो अच्छा खासा होता है, मतलब वो बाजी मार ले जाते हैं। फिलहाल इसमें देखा जाए तो क्वेश्चन नंबर वन हंड्रेड का करेक्ट आंसर क्या होगा? बी वाला हो जाएगा। फिनलैंड की फर्स्ट पोजीशन थी, ये सही है। भारत का एक सौ उनतालीसवां स्थान था, वन थर्टी नाइन पोजीशन थी। आइसलैंड सेकंड पोजीशन पोजीशन पे था और डेनमार्क का स्थान था तीसरा। ये वर्ल्ड हैप्पीनेस इंडेक्स है, तो भारत की पोजीशन बहुत ही खराब है। यहाँ तक हमने इस मॉक को कंप्लीट किया है और इसमें इतना ही। तब तक के लिए नमस्कार।